दोस्तों फाइनली 10 साल बाद छत्तीसगढ़ में सब इंस्पेक्टर का जो पेपर है वो आज हो चुका है। जो ओवरऑल मेरी जो अंडरस्टैंडिंग है इस पर्टिकुलर पेपर को लेके वो ये है कि ये पेपर मॉडरेट से टफ साइड था। अगर मैं कहूँ कि इंडिया जीएस का जो लेवल था वो सीजीपीएससी के भी बियॉन्ड था, वो गलत नहीं होगा। इंडिया जीएस बहुत ज़्यादा टफ था, सीजीजीएस ईजी साइड में था। कंप्यूटर कह सकते हैं कि जैसा आता है वैसे ही आया था। हिंदी इंग्लिश में भी सेम चीज़ें थी। जहाँ तक लॉजिकल रीजनिंग है तो उसमें भी पाँच से दस क्वेश्चन ऐसे थे जो हो सकता है कि ज़्यादातर कैंडिडेट्स को थोड़ा सा टफ लगे होंगे। तो कुल मिला के अब जो कट ऑफ हम लोग कैलकुलेट करने वाले हैं उसमें जो मेजर बेसिस रहेगा वो रहेगा कि कितने ईजी क्वेश्चन थे, कितने मॉडरेट क्वेश्चन थे, कितने टफ क्वेश्चन थे, कितने लोग इस पर्टिकुलर एग्जामिनेशन में बैठे थे और टोटल वैकेंसीज कितने आई थी। दोस्तों वंस अगेन ये जो कट ऑफ है मैं सिर्फ अनरिजर्व्ड मेल के लिए कैलकुलेट करूंगा, जो बाकी कैटेगरीज है अपने हिसाब से आप लोग एडजस्ट कर लेंगे। ओवरऑल मुझे पर्टिकुलर ये पेपर है इंडिया साइड में बहुत ज़्यादा टफ लगा, सीजी साइड में ईजी लगा और बाकी पोर्शन में जो मॉडरेट थे वैसा लगा। तो कुल मिला के जो कट ऑफ डिसाइड होगा इस पर्टिकुलर पेपर का वो डिसाइड होगा आपके maths, reasoning ability, English, Hindi और कंप्यूटर साइंस के बेसिस में। आप में से ऐसे कई लोग रहे होंगे जिन्होंने साल भर सिर्फ सीजीजीएस और इंडिया जीएस में फोकस किया होगा, लेकिन कह सकते हैं कि ये एक स्मार्टनेस वाली बात हो जाती है, स्ट्रैटेजी वाली बात हो जाती है कि किस प्रकार से आपने भले ही इंडिया जीएस और सीजीजीएस साल भर पढ़ा है, लेकिन इसमें से क्वेश्चन बहुत टफ आ गया, बहुत ईजी आ गया, तो कोई मतलब नहीं हुआ। तो कुल मिला के जो कट ऑफ डिसाइड होगा वो आपके मैथ्स, हिंदी, इंग्लिश और कंप्यूटर साइंस के बेसिस में होगा। तो दोस्तों मैंने इस पर्टिकुलर क्वेश्चन पेपर को तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया है। जहां जहां ई लिखा हुआ है वो मेरे हिसाब से ईजी क्वेश्चन है, जो एम लिखा हुआ है वो मॉडरेट क्वेश्चन है और टी टफ क्वेश्चन है। अब धीरे धीरे मैं क्या करूंगा कि इसको मैं रोल कर दूंगा ताकि आप समझ पाएँ कि कौन से कौन से क्वेश्चन ईजी थे या टफ थे। दोस्तों इसमें आपका लेवल और मेरा लेवल अलग हो सकता है, लेकिन मैंने उन 975 लोगों के हिसाब से इस पर्टिकुलर कट ऑफ को डिसाइड करने की कोशिश करी है जिस हिसाब से ये पर्टिकुलर पेपर होगा। तो देखते हैं दोस्तों। तो ये क्वेश्चन है, कह सकते हैं साइंस के क्वेश्चन हैं, कुछ दिख रहे हैं यहाँ पे। सिमिलरली नेक्स्ट पे नेक्स्ट क्वेश्चंस को देखेंगे। इनमें से आप देखते जाइए कि कौन कौन आपको इजी लग रहे हैं, कौन कौन से आपको टफ लग रहे हैं।
ये जो कंप्यूटर वाला पोर्शन है दोस्तों, ये कंप्यूटर वाला पोर्शन हो गया, ये मैथ्स वाला पोर्शन हो गया, और इसके बाद कह सकते हैं कि ये आ, हिंदी और इंग्लिश वाला पोर्शन हो गया। दोस्तों इन्होंने इन्होंने मैं, मैंने ये किया है कि जितने भी पर्टिकुलर क्वेश्चंस हैं, हिंदी के हो, इंग्लिश के हो, मैथ्स के हो या कंप्यूटर साइंस को, इनको मैंने मॉडरेट मान लिया है, क्योंकि ऐसे जैसे एग्जामिनेशन में जहाँ बहुत सारे लोग पार्टिसिपेट करते हैं, ये पर्टिकुलर जो क्वेश्चंस होते हैं दोस्तों, कहीं ना कहीं ऐसा कह सकते हैं कि किसी का हिंदी बहुत स्ट्रॉन्ग है तो इंग्लिश बिल्कुल ही ख़राब होती है, किसी की इंग्लिश बहुत अच्छी है, हिंदी बहुत अच्छी है तो उनको छत्तीसगढ़ी नहीं बनता है, जिन्हें ये तीनों बन रहा है कहीं ना कहीं उनकी मैथ्स वीक होती है, और इनकी मैथ्स अच्छी है, हो सकता है उनको बाकी चार पोर्शन नहीं बन रहे होंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से इक्वेशन रहता है। तो मैंने इन सबको ऐसा कर लिया कि मॉडरेट क्वेश्चंस मान लिए हैं। इनमें ऐसे कुछ कुछ क्वेश्चंस थे जो बहुत ज़्यादा टफ थे, जो मुझे लगा कि काफ़ी डिफिकल्टी होगी लोगों को सॉल्व करने में। फॉर एग्जांपल अगर इस प्रकार का क्वेश्चन है three to power twenty five plus three to power twenty six, मुझे लगता है कि एस आई के क्राउड को थोड़ा सा डिफिकल्टी होगा इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, इसलिए मैंने इसको टफ कैटेगरी में रखा है। चलिए दोस्तों देखते हैं कि कट ऑफ कैसे फाइनली हम लोग डिसाइड करने वाले हैं। कट ऑफ डिसाइड करने का सिंपल सा क्वेश्चन है, हमने उनको तीन पार्ट पर डिवाइड कर दिया है, ईजी क्वेश्चन, मीडियम क्वेश्चन और टफ क्वेश्चन। उसके बाद हमने इसमें देख लिया है कि मान लेते हैं कि ईजी क्वेश्चन के करेक्ट होने के चांसेस 90% है, मीडियम क्वेश्चन के करेक्ट होने के चांसेस लगभग कह सकते हैं कि 40% है, और टफ क्वेश्चंस के करेक्ट होने के चांसेस कह सकते हैं कि 5% है सिर्फ। तो इसके हिसाब से मैंने कट ऑफ कैलकुलेट कर लिया है। चलिए देख, दोस्तों देखते हैं कि किस प्रकार से कट ऑफ जाएगा इस पर्टिकुलर एसआई एग्जामिनेशन का। दोस्तों मैंने एनालिसिस कर लिया है, कुल मिला के ऐसा है कि यहाँ पे लेवल है क्वेश्चंस का ईजी, मीडियम, टफ। इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो इन पर्टिकुलर लेवल के थे और इनकी एक्यूरेसी कितनी है। तो मेरे दोस्तों मेरे एनालिसिस के हिसाब से आपके 975 वैकेंसीज के हिसाब से उन लोगों का जितना मैं लेवल जानता हूँ उसके अकॉर्डिंग जितने नंबर ऑफ ईजी क्वेश्चन थे वो थे 30 और इसमें लगभग 90% एक्यूरेसी से लोग क्वेश्चन बना लेंगे। दूसरा मीडियम क्वेश्चन लगभग 50 थे और इसमें मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि 35% की एक्यूरेसी आएगी। मेरे हिसाब से जो 100 में बहुत ही टफ क्वेश्चन थे जो बिल्कुल बनाने लायक नहीं थे वो थे 20 और इसमें एक्यूरेसी लगभग 5% के आसपास आएगी। तो दोस्तों इनको कैलकुलेट करने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि इस पर्टिकुलर एसआई पेपर में जो सेफ रेंज होगा अनरिजर्व मेल के लिए, दोस्तों ये जो कट ऑफ बता रहा हूँ मैं अनरिजर्व मेल के लिए बता रहा हूँ, इसको आप ओबीसी के हिसाब से, एससी एसटी के हिसाब से आप एडजस्ट कर सकते हैं। तो इसमें जो सेफ रेंज आएगा दोस्तों, जो मेरे हिसाब से डेफिनेटली डेफिनेटली लिख रहे हैं मेंस, वो है 45 प्लस क्वेश्चंस जिनके सही हो गए हैं और जिनके स्ट्रॉन्ग चांसेस बन सकते हैं, जो मुझे लगता है कि शायद बन ही जाएंगे गिवन कि 15 गुना लोगों को मेंस के लिए बुलाया जाएगा, that is 38। तो दोस्तों अगर आपके 38 क्वेश्चन से ज़्यादा सही आ रहे हैं डिफरेंट आंसर कीज से, तो आप इस पर्टिकुलर में एग्ज़ाम के मेंस की तैयारी चालू कर सकते हैं। तो दोस्तों फाइनली इसमें जिस निष्कर्ष पे मैं पहुंचा हूं वो ये है कि CGPSC में सब इंस्पेक्टर का जो कट ऑफ है मेरे हिसाब से वो लगभग जाना चाहिए 38 प्लस करेक्ट क्वेश्चंस। ठीक है दोस्तों, इनको आप चार गुना कर सकते हो तो लगभग वही आ जाएगा 110 112 नंबर के पार। तो अगर आपके 38 क्वेश्चन सही हो रहे हैं तो आप सब इंस्पेक्टर का मेंस लिखने वाले हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं आपसे जल्द। ख्याल रखिए, तैयारी करते रहिए। फिजिकल काफ़ी टफ होते हैं तो उसकी फिजिकल की तैयारी आप चालू कर सकते हैं। ध्यान से करिएगा क्योंकि अब धूप और लू का भी मौसम आने वाला है। कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपके लगभग कितने नंबर बन रहे हैं और क्या आप इस पर्टिकुलर कट ऑफ से एग्री करते हैं या नहीं। चलिए दोस्तों, होपफुली आप मेंस लिख रहे होंगे। ऑल द बेस्ट, जय हिंद।